एक ऐसी यूनिवर्सिटी जहां पे लाखों बच्चे जाने का देखते हैं सपना, एक ऐसी यूनिवर्सिटी जहां पे लाखों पेरेंट्स का सपना होता है कि उनके बच्चे उस यूनिवर्सिटी से पास आउट हो, एक ऐसी यूनिवर्सिटी जहां से इस देश के बहुत बड़े-बड़े लोग पास आउट हुए हैं, जैसे कि शाहरुख खान, अरुण जेटली, अनुराग कश्यप, इम्तियाज अली। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं delhi university की। तो delhi university की कट ऑफ कैसे जाने वाली है? एक समय पे delhi university के बहुत सारे कॉलेजेस की 99.95% पे कट ऑफ बंद हो जाती थी। तो इस बार आप लोग 2024 के अंदर कैसे जा सकते हो delhi university के अंदर, इस वाली वीडियो के अंदर हर एक चीज मैं बताऊंगा। लास्ट ईयर से क्या-क्या कट ऑफ चल रही है और अभी से आपको किस तरीके से प्रिपरेशन कर रही है कि जिससे आप लोग 2024 के अंदर delhi university के अंदर एक बहुत ही अच्छे कोर्स के अंदर और कॉलेज के अंदर एडमिशन ले रहे हो। तो स्टूडेंट्स, मैं वरुण गोयल आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग से प्लेटफॉर्म के ऊपर, CUET Wallah के ऊपर। और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं delhi university के अंदर कट ऑफ्स क्या आती हैं। तो स्टूडेंट्स, मैं पहले बताना चाहूंगा कि इससे पहले 2022 से पहले delhi university के एडमिशन के लिए आप सभी को क्लास ट्वेल्थ के मेरिट के ऊपर एडमिशन मिल जाता था, जहां पे बहुत बड़े-बड़े कॉलेजेस जैसे कि Saint Stephen's College, Miranda House, आपका एसआरसीसी, वहां पे आपकी कट ऑफ सुनेंगे ना 99.95, 99.90 पे बिल्कुल बंद हो जाती थी। अब आप सभी के लिए एक जीवन दान या फिर मैं बोलूंगा वन स्टॉप सॉल्यूशन आया है CUET common university entrance test. तो आप सभी को CUET का एग्जामिनेशन देना होगा। दो, अ, 2022 के अंदर ये पेपर हुआ है, 2023 के अंदर पेपर हुआ और तीसरी बार अब होने वाला है। और आप लोग किस तरीके से यहां पे एडमिशन ले सकते हैं, अब मैं कुछ डेटा के साथ आप सभी के सामने कुछ, अ, चीजें रखना चाहूंगा। 2022 के अंदर अगर मैं CUET की एग्जामिनेशन की बात करूं तो बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म फिल किए थे, लेकिन 9.68 लाख बच्चों ने CUET का एग्जामिनेशन दिया था। सोचिए कितना ज्यादा कंपटीशन होने वाला है। और जो कि delhi university का जो एक सीएसएस पोर्टल होता है, कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम, जिसके थ्रू आप लोगों की काउंसलिंग होती है delhi university के डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस के अंदर, डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के अंदर, उसके लिए अपनी मंशा जताई थी 2.17 लाख स्टूडेंट्स ने, लेकिन जो कि अप्लाई कर पाए थे delhi university के अंदर वो ये थे 1.77 लाख स्टूडेंट्स। तो सोचिएगा कि delhi university कितना ज्यादा स्क्रूटनाइज करती है एप्लीकेंट्स को भी, एप्लीकेशंस को भी, यस कि काउंसलिंग में भी आप लोग बहुत ही जो बिल्कुल सटीक लोग हैं, जिनके बिल्कुल अच्छी तरीके से डॉक्यूमेंट्स हैं, वो ही आएंगे। वो ना सिर्फ आपको मार्क्स के ऊपर, आपके डॉक्यूमेंट्स के ऊपर भी बिल्कुल बाहर निकाल देती है अपनी यूनिवर्सिटी के एडमिशन प्रोसेस से। अगर मैं यही डेटा बात करूं 2023 के अंदर, तो अपेयर हुए थे 11.16 lakh student in CUET examination और 3.04 लाख स्टूडेंट ने अपनी इच्छा जताई थी कि हम delhi university में जाना चाहते हैं। और सीएसएस पोर्टल के थ्रू जिनकी काउंसलिंग के अंदर आए थे delhi university के अंदर बच्चे, वो थे 2.02 लाख स्टूडेंट्स। तो सोचिएगा अगर आप डेटा देखेंगे कि कितने बच्चे अपेयर हो रहे हैं CUET के अंदर, सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी मैं बोलूंगा ये फिर एकमात्र ऐसी यूनिवर्सिटी है कि जिसके बच्चों के बीच में क्रेज बहुत है, बहुत सारे बच्चे इसको जा, जाना चाहते हैं इसके अंदर और यहां पे अप्लाई करते हैं। यहां पे एक अमेजिंग फैक्ट बताऊं आपको, इतने बच्चे सोचो अपेयर कर रहे हैं, इतने बच्चे काउंसलिंग के लिए लड़ रहे हैं और सीटें सिर्फ और सिर्फ कितनी है, 70 लाख सीटें। एक और फैक्ट, सारी 70 लाख की 70 लाख सीटें अच्छी हैं? बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सारे कैंपसेस हैं इसके अंदर, आपका नॉर्थ कैंपस है, साउथ कैंपस है, आपका ऑफ कैंपस है। और आप लोगों को अभी से एक बड़े भाई की तरह से मैं आपको एडवाइस करना चाहूंगा कि आपको आज के दिन से, मतलब कि जनवरी के महीने से अगर आप delhi university को टारगेट कर रहे हो ना, तो delhi university के अंदर आपको नॉर्थ कैंपस ही टारगेट करना चाहिए कि जिससे आप लोग जो बहुत बड़े-बड़े सपने हैं ना, जैसे कि हिंदू हंसराज, जो मैंने बड़े-बड़े नाम आपको बोले थे कि एलुमनाई है, वो आपके मैक्सिमम लोग आपके नॉर्थ कैंपस से आपके एलुमनाई हैं। और अगर मैं बात करूं नॉर्थ कैंपस के, तो वहां पे पैकेजेस भी बहुत बड़े-बड़े लगते हैं। जैसे कि अगर आप किसी अच्छे यूनिवर्सिटी, अच्छे कॉलेज के से, अच्छे कोर्स में अगर आप पास आउट हो रहे हैं, तो 7 से 8 लाख का आपका पैकेज आराम से लग जाएगा और फीस आपकी बहुत बेर मिनिमम जाती है, राइट। इसके बारे में हम बहुत चीजें अलग-अलग वीडियोस में डिस्कस कर सकते हैं delhi university के बारे में, लेकिन यहां पे सिर्फ और सिर्फ मैं कट ऑफ की बात करूंगा और कि क्या-क्या प्रोसेस है, क्या-क्या रोड मैप होने वाला है delhi university का, वो मैं अपकमिंग वीडियोस में भी आप सभी के लिए लेके आ जाऊंगा, अगर आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करेंगे तो, राइट। अगर मैं अब इसकी बात करूं तो अब बच्चों के बीच में एक सबसे बड़ा डाउट आता है, मैं लिटरली बता रहा हूं, लास्ट ईयर 2022 के अंदर भी, 2023 के अंदर भी मेरे पे बच्चों के मेल्स हैं, कॉल्स आई थी, व्हाट्सएप के मैसेजेस हैं, बच्चों को ये क्लैरिटी ही नहीं है। अभी भी सोचते हैं कि अगर मैंने क्लास ट्वेल्थ के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ गया, 95%, 99% और मेरा delhi university के अंदर एडमिशन हो जाएगा। बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। अगर तुम 99% मार्क्स भी लेके आ गए दिल्ली अपने क्लास ट्वेल्थ के अंदर, तब भी delhi university आपको अपने दरवाजे बंद करती हुई नजर आएगी, क्योंकि आप लोगों ने अगर CUET के अंदर अच्छे मार्क्स नहीं लेके आए। आप सभी को अच्छे मार्क्स लेके आने हैं, बहुत अच्छे मार्क्स लेके आने हैं delhi university के लिए CUET के अंदर। 99 परसेंटाइल, 100 परसेंटाइल अगर आपकी आ रही है तो आप लोग सोच सकते हैं कि आपके नॉर्थ कैंपसेस के दरवाजे बिल्कुल खुले हैं और delhi university आप सभी को बिल्कुल खुले हाथ से स्वागत कर रही होगी। ठीक है, तो ये चीज आप सभी को बिल्कुल क्लियर करनी है कि यस, कि मेरे मार्क्स कितने भी अच्छे आ जाएं क्लास ट्वेल्थ के अंदर, लेकिन अगर मैंने CUET के अंदर थोड़ी सी भी कसर छोड़ दी ना, तो delhi university का नॉर्थ कैंपस तो मेरे हाथ से चला गया। क्या मैं डरा रहा हूं? नहीं, नहीं मैं डरा रहा। अभी मैं आपको हर एक चीज बताऊंगा, हर एक कट ऑफ बताऊंगा कि ईडब्ल्यूएस की, ओबीएस, ओबीसी की और आपके जनरल कैटेगरी की कितनी कितनी जाती है और कितनी कितनी परसेंटेज उसके अंदर जाती है।
अब मैं बात कर लेता हूं आपकी जैसे कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन। देखो सबसे पहले तो ये होना चाहिए कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का जो सबसे बड़ा हसल है बच्चों के बीच में कि क्या बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होने चाहिए delhi university के लिए कि जिससे आप लोग उसकी काउंसलिंग के अंदर जा पाए और सारी की सारी चीजें हो पाए। तो देखो सबसे पहली चीज आप सभी के लिए है, जितने भी कोर्सेज आते हैं तो सबसे बेस्ट आपको मैं बताना चाहूंगा, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो बीएससी ऑनर्स करना चाहते हैं, बीए पॉलिटिकल साइंस करना चाहते हैं, बीकॉम करना चाहते हैं, आपका बीए ऑनर्स इन इकोनॉमिक्स करना चाहते हैं, बहुत सारी चीजें हैं। तो सबसे बेस्ट आपका कॉम्बिनेशन होने वाला है एक लैंग्वेज का, आप करेंगे थ्री डोमेन्स का और एक जीटी का। आप लोग अगर ये कॉम्बिनेशन उठा लेते हैं तो यहां पे ऑल कोर्सेज के लिए आप लोग एलिजिबल हो जाएंगे और कोई भी कोर्स ऐसा नहीं रहेगा delhi university के अंदर जिसके लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे। अब यहां पे बात आती है कि डोमेन्स कौन से लेने हैं आप सभी को, चाहे आप लोग किसी भी स्ट्रीम से हैं, साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, आप सभी को कान खोल के सुनिएगा, आप सभी को डोमेन्स वही लेने हैं जो कि आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं। आई रिपीट, आपको डोमेन्स वही लेने हैं जो कि आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं। जैसे कि साइंस वाले बच्चे बोलते हैं कि सर हमारे को तो स्ट्रीम चेंज करनी है, हमारे को कॉमर्स वाली स्ट्रीम में जाना है, हमें पॉलिटिकल साइंस की स्ट्रीम में जाना है, तो हमारे को क्या वो कोर्सेज लेने पड़ेंगे? नहीं, आपकी क्लास ट्वेल्थ के अंदर जो जो सब्जेक्ट्स होने वाले हैं, जो जो आपकी क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट के अंदर सब्जेक्ट्स आएंगे वो ही आपको एग्जामिनेशन के अंदर देना है। तो डोमेन्स आपके क्लास ट्वेल्थ के ही होंगे, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से हो। दस बार इस चीज को मैं रिपीट कर सकता हूं और दस बार आप इसको रिपीटेड फॉर्म में सुनिएगा, क्योंकि गलती करेंगे नाइंटी परसेंट बच्चे। जो आ, देखा था ना आपने सीएसएस पोर्टल के अंदर कितने बच्चों ने अप्लाई किया था और फाइनली काउंसलिंग के लिए कितने बैठे थे, वो यहां पे बहुत सारे बच्चे गलती कर जाते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे इसके लिए तो आपके मार्क्स कितने बन रहे हैं, अगर आप देखेंगे तो एक लैंग्वेज तीन डोमेन्स, तो यहां पे दो सौ, छह सौ, आठ सौ, और अगर मैं जीटी देखूंगा तो आपके मैक्सिमम मेरिट कितने की बन जाएगी, हजार पचास की। अगर ये पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन ले रहे हैं, और बहुत सारे बच्चे ऐसा होता है कि सिर्फ वन लैंग्वेज और थ्री डोमेन्स लेते हैं तो आठ सौ की मेरिट बनती है। तो आप सभी की आठ सौ मेरिट और हजार पचास की मेरिट अगर मैं बातचीत करूं, और फिर से मैं बोल दूंगा कि आप सभी को नॉर्थ कैंपस जाना है और नॉर्थ कैंपस की बेस्ट कॉलेज के अंदर जाना है। तो आप सभी, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि 99.95% पे आपकी कट ऑफ खत्म हो जाती है, तो यहां पे भी बहुत कम तो नहीं हो जाएगी कि आठ सौ में से पांच सौ मार्क्स पे आपका एडमिशन हो रहा है, आठ सौ में से छह सौ मार्क्स पे आपका एडमिशन हो रहा है। नहीं, अगर जनरल कैटेगरी के हैं तो आप लोग इस चीज से उठ जाएं कि बिल्कुल भी नहीं होने वाला आपका इतने कम मार्क्स में एडमिशन। अगर मैं अप्रोक्सीमेटली बातचीत करूं तो आप लोगों की कट ऑफ जाने वाली है, अगर सेफ स्कोर में बोलूं, अगर मैं सेफ स्कोर बोलूं, हाँ जी, अगर मैं सेफ स्कोर बोलूं आपका जनरल कैटेगरी का, राइट, जनरल कैटेगरी का, ईडब्ल्यूएस का, ओबीसी का, एससी एसटी का, राइट, एससी एसटी का अगर मैं बोलूं तो आपके अप्रोक्सीमेटली अगर आप नौ सौ सत्तर प्लस लेके आ रहे हैं ना, सॉरी नाइन नाइंटी प्लस, नौ सौ सत्तर तो बहुत कम बोल दिया मैंने, 990 प्लस लेके आ रहे हैं इस वाले केस के अंदर, तो आप लोग यस काउंसलिंग के अंदर चले जाएंगे। फेज वन फेज टू तक आपको आराम से मिल जाएगा। बहुत पॉसिबिलिटी आपकी है कि फेज वन तक आपके 990 प्लस में अगर मार्क्स हैं तो आराम से मिल जाएगा। और इस वाले केस के अंदर की अगर मैं बातचीत करूंगा तो इस वाले केस के अंदर आप सभी को 760 प्लस एटलीस्ट मार्क्स लेके आने होंगे, राइट। 760 प्लस आपको मार्क्स लेके आने होंगे। अगर ईडब्ल्यूएस की तो लगभग लगभग सेम ही चलती है, ठीक है। ओबीसी में हल्का सा हो सकता है 80 तक मिल जाए आपको, और इसके अंदर आपको मिल जाए 750 से। और एससी एसटी में आपको कितना मिल सकता है, आपको 950 तक मिल सकता है, और यहां पे आपके 720 से भी मार्क्स मिल जाएंगे। तो देखिएगा आप सभी की कट ऑफ बहुत ज्यादा हाई जा रही है। फिर से मैं कह रहा हूं कि बहुत बच्चे ऐसे होंगे कि जो लास्ट ईयर के बच्चे देख रहे होंगे और अभी के बच्चे देख रहे होंगे, बोलेंगे कि यार मेरे तो भैया का या फिर कजन का delhi university के अंदर एडमिशन हो गया था कम मार्क्स में भी। यस, delhi university अपने बहुत सारे आपके फेज वन आपकी काउंसलिंग निकालती है, फेज टू काउंसलिंग निकालती है, फेज थ्री काउंसलिंग निकालती है, तो बहुत सारी काउंसलिंग निकालती है। लेकिन फिर से मैं कह रहा हूं बेस्ट कोर्सेज के अंदर, बेस्ट कॉलेजेस के अंदर ना फेज वन फेज टू के अंदर लगभग सारी की सारी सीटें फुल हो जाती हैं, तो आप लोगों को मौका ही नहीं मिलेगा अच्छे कॉलेजेस के अंदर जाने का delhi university के अंदर, राइट है। और यहां पे अगर मैं बात करना चाहूं तो एक और अमेजिंग फैक्ट, इस चीज को आप जाके चेकआउट भी कर सकते हो delhi university के वेबसाइट के ऊपर कि सत्तर हजार सीटें मैंने बोली थी ना, सत्तर की सत्तर हजार सीटें फिल भी नहीं होती। बहुत सारी आपकी सीटें खाली रह जाती हैं delhi university के अंदर, क्योंकि उन लोगों को एक एलिजिबल कैंडिडेट नहीं मिलता। सोचिएगा delhi university का इतना रौला है, इतनी सारी चीजें हैं कि अगर उनको एक एलिजिबल कैंडिडेट नहीं मिलता तो वो उन सीट्स को वैकेंट छोड़ देती हैं, ठीक है। अब मैं जैसे मैंने आपको बात करी थी कि इसके तीन कैंपस हैं, north campus, south campus and off campus. तो आपके नॉर्थ कैंपस के जैसे बहुत बड़े बड़े नाम हैं, आपका हिंदू, हंसराज, किरोरीमल, ठीक है, आपका सेंट स्टीफेंस कॉलेज में, मिरांडा हाउस, तो इतने बड़े बड़े कॉलेजेस। साउथ कैंपस के भी कुछ अच्छे अच्छे कॉलेज हैं, जैसे आपका वेंकटेश्वर कॉलेज है आपका, ठीक है, अब और इसमें आपका एसआरसीसी भी आता है, राइट, और ऑफ कैंपसेस के भी आपके हैं। तो मैं आप सभी को यही बोलूंगा, आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस होनी चाहिए नॉर्थ कैंपस, सेकंड प्रेफरेंस होनी चाहिए आपकी साउथ कैंपस, और ऑफ कैंपस होनी चाहिए थर्ड प्रेफरेंस। और जैसे कि आपकी अगर कट ऑफ की मैं बात करूंगा, जैसे कि ये सारी की सारी मैंने according to the north campus लिखी है, दस दस मार्क्स या फिर पंद्रह पंद्रह मार्क्स आप लोग साउथ कैंपस के लिए कम कर सकते हैं, ठीक है। अब मैंने बोला how to study, कि देखो सर कट ऑफ की बात आ गई, कट ऑफ हमने समझ में आ गई कि यस कि हमारे को अप्रोक्सीमेटली अगर 800 मार्क्स का अगर हम पेपर भर रहे हैं तो हमारे को अप्रोक्सीमेटली 750 या फिर 760 760 प्लस मार्क्स लेके आने पड़ेंगे एज ए जनरल कैंडिडेट। तो आप लोगों को अब पढ़ना कैसे है, आप लोग चाहे किसी भी बोर्ड से हो, आप सभी को सिर्फ और सिर्फ एक एक चीज फॉलो करनी है, वो क्या है, एनसीईआरटी। आप सभी को सिर्फ और सिर्फ एक चीज फॉलो करनी है, वो क्या है, एनसीईआरटी फॉलो करनी है आपको। आपको कोई और चीज फॉलो ही नहीं करनी, डोमेन्स के लिए भी, आपको एनसीईआरटी ही फॉलो करनी है। और इंग्लिश जीटी के लिए आपको यस मैं फिर से मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको CUET Wallah चैनल के ऊपर रेगुलर क्लासेस मिलती हैं। बहुत सारी चीजें मैंने ऑलरेडी डाल रखी हैं जीटी के लिए, इंग्लिश की भी क्वेश्चन मैम ने बहुत सारी चीजें डाल रखी हैं, उसको जाकर आप चेकआउट भी कर सकते हैं। डोमेन्स के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटीज पढ़नी है, stick to these NCERTs only only. आपका बिल्कुल भी CUET का पेपर कहीं से नहीं आने वाला, एनसीईआरटीज के अंदर से ही आने वाला है। और आप लोग जितनी ज्यादा एमसीक्यूज के ऊपर काम कर सके, जितने ज्यादा कॉन्सेप्ट्स के ऊपर काम कर सके, उतना ज्यादा फायदा होगा आपको। जितना ज्यादा कॉन्सेप्ट्स के ऊपर काम करेंगे, जितना ज्यादा एमसीक्यूज के ऊपर काम करेंगे, डायरेक्टली आपके मार्क्स बहुत अच्छा आ रहे होंगे। चेकआउट कीजिएगा इस चीज को जाके, एक मॉक लगाना अभी जितनी आपकी आ, समझ है सब्जेक्ट के रिलेटेड, और दूसरा मॉक लगाना एमसीक्यूज को, एनसीईआरटी से एमसीक्यूज को प्रैक्टिस करने के बाद, ठीक है। और अगर मैं लास्ट बात करूंगा तो ये सारी चीजें हैं कि अगर आपके मार्क्स अच्छे नहीं आए, इतने 760 मार्क्स नहीं आए एज अ जनरल कैंडिडेट, आपके लेट्स से कि 720 मार्क्स आए, तो यस आपको ऑफ कैंपसेस में मिल जाएगा। लेकिन मैं फिर से बोलूंगा एज ए मेंटर कि आप लोगों को अभी से बहुत अच्छी तरीके से तैयारी करनी है कि जिससे आप लोग अचीव करें नॉर्थ कैंपस का बेस्ट कॉलेज, राइट। तो आप लोगों को देखो, फिर से मैं समराइज कर देता हूं पूरी की पूरी आपका वीडियो कि आप लोगों को सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस बहुत अच्छी तरीके से देखने हैं कि आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस कौन से होने चाहिए। डोमेन्स आप वही देंगे जो कि आप क्लास ट्वेल्थ के अंदर पढ़े हैं, चाहे आप कोई भी स्ट्रीम से हो, साइंस के हो, कॉमर्स के हो, आर्ट्स के हो। सेकेंडली, आप सभी को दिमाग में रखना है कि अगर मेरा 1050 का पूरा का पूरा पेपर बन रहा है तो मुझे सेवन नाइन नाइंटी प्लस मार्क्स लेके आने हैं। अगर मेरा 800 का पेपर बन रहा है तो मेरे को लेके आने हैं कितने, 760 प्लस। दैट्स ऑल। इतना सा चीजें हैं, आप लोगों को इतनी याद रखनी है, कैसे पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, हर एक चीज आपको CUET Wallah के ऊपर मिलने वाली है। बहुत सारी प्लेलिस्ट ऑलरेडी बना दी हैं, बहुत सारी चीजें हमारी चल रही हैं, तो आप लोगों को कहीं इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोगों को इस चैनल पे हर चीज मिल रही है तो you can join this channel and regularly हम लोग यहाँ पे अपडेट्स लेके आते रहते हैं। हर एक चीज CUET से रिलेटेड आपको यहाँ पे मिलेगी, वन स्टॉप सॉल्यूशन आप सभी के लिए CUET का ये पे, और हर एक डाउट आपका क्लियर होने वाला है। आई होप आप सभी के लिए ये वाली वीडियो बहुत ज्यादा फायदेमंद रही होगी एंड आप लोगों का बिल्कुल डाउट जो रहा है कि delhi university जो इंडिया की सबसे बड़ी सबसे प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी है उसके अंदर हम लोग एडमिशन कैसे लें, कितना कट ऑफ होने वाला है, किस तरीके से हमारा रोड मैप होगा delhi university के लिए, हर एक चीज क्लियर हो गई। अगर आपको किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे कोई वीडियो चाहिए तो you can comment down below, मैं उस पे स्पेशली आप सभी के लिए कोई ना कोई वीडियो बना दूंगा। Thank you students, God bless you all, bye bye, take care, जय हिंद।